तो स्वागत है आप सभी का, मैं अनिश कुमार। दोस्तों, यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। एमसीसी के द्वारा जारी किया गया कुछ एफएक्यू आप सभी के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जिसके बारे में मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स को नहीं पता होता है और इसके बारे में आपको जानना बेहद जरूरी है। तो इसके बारे में बताने जा रहा हूं, तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप सभी को counselling के रिलेटेड किसी प्रकार का अपडेट चाहिए तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। यहाँ पे प्रत्येक स्टेट्स के counselling के बारे में अपडेट्स मिलता रहेगा। तो थ्री मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको बताने जा रहा हूं जो काफी ज्यादा कॉमन है। पहला, what is the permissibility to students to exercise fresh choice during counselling, पहला क्वेश्चन। दूसरा question, what is free exit for first round means. तीसरा question, what does exit with forfeiture means in second round of counselling. ये तीन क्वेश्चंस, अ, एमसीसी के द्वारा जारी किया गया है एफएक्यू में। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड, एक एक करके आप सभी को इसमें बताते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन,
फ्रेंड, जब आप ऑल इंडिया 15% का counselling के लिए रजिस्ट्रेशन करेंगे उस समय आप सभी को two types of fee payment लगेंगे। पहला नॉन रिफंडेबल रजिस्ट्रेशन फी और दूसरा रिफंडेबल ट्यूशन फी। और आप सभी को बता दूं कि फ्रेंड कि इसमें अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए थाउजेंड रुपीज लगेंगे, S C, S T, O B C, P W D के लिए 500। और अगर आप डीम्ड यूनिवर्सिटी में कैटेगरी में सेलेक्ट करते हैं तो आपको 5000 फी लगेंगे। और उसके बाद मैं आप सभी को बता दूं कि रिफंडेबल फी भी लगेंगे। अगर आप सभी अनरिजर्व्ड कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप सभी को, अ, 10,000 फी लगेंगे, 10,000। और अगर आप सभी S C, S T, O B C और पी डब्ल्यू डी से बिलोंग करते हैं तो आप सभी को 5000 लगेंगे। और अगर आप डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए सेलेक्ट करते हैं तो 2 लैक्स आप सभी को ट्यूशन फी लगेंगे। और मैं आप सभी को बता दूं ये नॉन रिफंडेबल है और ये जो हाई अमाउंट है ये आप सभी को रिफंडेबल मिल जाएंगे, लेकिन इसके लिए भी आप सभी को कंडीशन है, उसके बारे में आप सभी को बताने जा रहा हूं।
ये देखिए एमसीसी के द्वारा जारी किया गया एफएक्यू मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप सभी को इसके बारे में समझाता हूं। यहां पे लिखा गया है all India quota first round और deemed university, all India quota second round और deemed university, state quota first round second round, state quota mop up round और डीम्ड मॉपअप राउंड। आप सभी को बता दूं फ्रेंड कि आप सभी counselling में जब पार्टिसिपेट होते हैं और आप सभी को अगर फर्स्ट राउंड में एमबीबीएस कॉलेज अलॉटमेंट कर दिया जाता है और आप सभी जाकर कॉलेज में एमबीबीएस में एडमिशन ले लेते हैं, तब तो आगे का प्रोसेस आप नहीं कर पाएंगे, इसमें आप पार्टिसिपेट नहीं हो पाएंगे क्योंकि आपने ऑलरेडी एडमिशन ले लिया है। और अगर आप सभी फर्स्ट राउंड में जो कॉलेज अलॉटमेंट किया जाता है उसमें कॉलेज में एडमिशन नहीं लेते हैं, तब तो आप ऑटोमेटिक सेकेंड राउंड के लिए एलिजिबल हो जाते हैं, ऑटोमेटिक आपको सेकेंड राउंड में भी एलिजिबिलिटी मिल जाएगा। और अगर आपको सेकेंड राउंड में भी कॉलेज अलॉटमेंट किया जाता है, अगर आप कॉलेज में एडमिशन जाकर ले लेते हैं सेकेंड राउंड में, तब तो आपको ये सिक्योरिटी मनी जो भी है रिफंड कर दिया जाएगा आपके बैंक अकाउंट में, क्योंकि बैंक अकाउंट मांगा जाता है।
और अगर आप सभी सेकेंड राउंड में भी एडमिशन नहीं लेते हैं तब ये सिक्योरिटी मनी आप सभी को रिफंड नहीं किया जाएगा, इसको जब्त कर लिया जाएगा। यहाँ पे क्लियर लिखा हुआ है, यहाँ पे देखें क्लियर लिखा हुआ है, ठीक है। अब कुछ स्टूडेंट्स पूछेंगे कि अगर जो स्टूडेंट्स को फर्स्ट राउंड में कॉलेज अलॉटमेंट नहीं किया जाता है तब क्या होगा। तो अगर आप सभी को ऑल इंडिया फर्स्ट राउंड में अगर कॉलेज अलॉटमेंट नहीं किया जाता है तब सेकेंड राउंड को राउंड में आपको वेट करना होगा। और अगर सेकेंड राउंड में भी आपको कॉलेज अलॉटमेंट नहीं किया जाता है उसके बाद आप अपने स्टेट के लिए एलिजिबल होंगे, तो वहां पे आप सभी को फिर पार्टिसिपेट लेना है। और फ्रेंड मैं आप सभी को बता दूं स्टेट में भी आपको रिफंडेबल फी लगेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ये है counselling का प्रोसेस। तो आप सभी बहुत केयरफुली counselling में पार्टिसिपेट लेना है।
दूसरा क्वेश्चन के बारे में आप सभी को बताता हूं।
आगे लिखा गया है कि what is free exit for first round mean. तो यहाँ पे लिखा गया है first, uh, free exit for first round means if a candidate allotted seats in first round and if, if, uh, candidates does not report और join the allotted college he would not be penalised. मतलब सिक्योरिटी डिपॉजिट जो आपने किया है वो जब्त नहीं किया जाएगा और आप अगला स्टेप के लिए एलिजिबल हो जाएंगे।
थर्ड क्वेश्चन के बारे में आप सभी को बताता हूं।
एमसीसी ने counselling का कंप्लीट प्रोसेस आप सभी को बताया है। खैर, जब counselling स्टार्ट होगा तो मैं आप सभी को एक एक स्टेप बताऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे देखें, what does exit for forfeiture. इसका मतलब होता है कि जब्त, पैसा जब्त कर लिया जाएगा। Means in second round of counselling. तो यहाँ पे, यहाँ पे लिखा गया कि exit with forfeiture means if a candidate allotted in allotted seats in second round of counselling and does not want to join the allotted seats, he can still exit with forfeiture. मतलब कहने का मतलब है अगर आपने फर्स्ट राउंड में एडमिशन नहीं लिया, सेकेंड राउंड में भी आपने एडमिशन नहीं लिया, तो आपका जो सिक्योरिटी मनी है उसको जब्त कर लिया जाएगा, वो आपके अकाउंट में रिफंड नहीं किया जाएगा। इसका मतलब यह है। और अगर आप सभी फर्स्ट राउंड में एडमिशन नहीं लेते हैं, सेकेंड राउंड में भी एडमिशन नहीं लेते हैं, आपको जो कॉलेज चाहिए वो कॉलेज आपको नहीं मिला, बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे करते हैं, तब आप उसके बाद ओनली स्टेट कोटा के लिए एलिजिबल रहते हैं, क्योंकि सेकेंड राउंड ही राउंड ही 15% होगा, उसके बाद मॉपअप होता है डीम्ड के लिए, तो आप सिर्फ स्टेट कोटा के लिए ही अब एलिजिबल है। तो स्टेट कोटा में अगर आप जिस जो कॉलेज चाहते हैं आपके मार्क्स हिसाब, हिसाब से मिल जाएगा, तो वो आप तो ऑब्वियसली ले लेंगे।
I hope आप सभी को समझ में आ गया होगा। मैं counselling के पहले इस जितने भी प्रोसेस है आप सभी को इसलिए बता रहा हूं ताकि आप सभी counselling के दौरान एक छोटा सा मिस्टेक ना करें। एक छोटा सा मिस्टेक बहुत बड़ा मिस्टेक बन सकता है, इसीलिए मैं आप सभी को इसके बारे में इंफॉर्मेशन दे देता हूं ताकि आप सभी को बाद में प्रॉब्लम ना हो। हालांकि मैं आप सभी के एक एक स्टेप साथ रहूंगा, एक एक प्रोसेस बताऊंगा, लेकिन आप सभी को जानना बेहद जरूरी है। इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप सभी को मिलता रहेगा। Thanks for watching video.